Welcome dear students to NDA Math Classes by D.B. Sir तो बच्चों आज के इस क्लास हम डिसकस करेंगे Basic Proportionalty Theorem जिसको short में BPT बोले जाता है B for Basic, P for Proportionalty and T for Theorem और उसका दूसरा नाम है Thales Theorem तो यहाँ पर हमने statement लिखा हुआ है theorem का statement is very important because इसी statement का use करते भी आप questions को solve करेंगे जो इसका exercise है उनमें जितने भी questions given है ओके तो statement तो आपके रिमाप में घुल जाना चाहिए अच्छी तरीके से ताकि आप questions को इस तरीके से handle कर पाई और दूसरी चीज़ के proof की बात रही तो proof हम यहाँ पर आपको provide कराएंगे पहले इसके statement को समझ लेते हैं कि statement क्या कह रहे है तो देखे as you can see on the screen लिखा क्या है if a line drawn parallel to one side of a triangle to intersect the other two sides in distinct points the other two sides are divided in the same ratio इस कहने का मतलब क्या है तो इसको हम इस statement को triangle के माधियम से समझते हैं ठीक है हमने यहाँ पे एक triangle बना रखा है ABC आप देख रहोंगे जैसे कि आप सभी को मालूम होना चाहिए किसी भी triangle के 3 side हैं होती है तो इस triangle की भी जायर सी बात है 3 side है आपके सामने में 3 के 3 side है अगर मैं इस triangle की बात करूँ triangle ABC की तो इसकी 3 side हैं एक side तो AB हो गई दूसरी side BC हो गई और तीसरी side AC हो गई तो यह theorem कहता है अगर मैं कोई line plot कर दूँ ठीक है parallel किसी भी side की सबोस्थ मैंने यहाँ पे एक side BC select किया और BC के parallel मैंने एक line draw कर दी कहीं से भी ताकि वो other two sides को intersect करे distinct points में ठीक है आप नीचे से draw करो या उपर से draw करो या बीच से draw करो कहीं से भी draw करो चलेगा ठीक है सबोस्थ करो मैं नीचे से यहाँ से draw कर लेता हूँ यह मैंने line L draw किया BC के parallel ठीक है एक side मैंने triangle के लिए BC BC को select किया और इसके parallel मैंने एक line draw कर दी और जो other two sides other two sides यहाँ पर क्या हो गए select मैंने BC को किया था AB और AC को तो किया नहीं था ठीक है तो other two sides आपके AB और AC हो गए तो other two sides को यह distinct points पे intersect कर रहा है इन points को identify करने के लिए यहाँ पर नाम लिग दाता है सबोस्थ करो मैं यहाँ पर L line जो है AB को point E पे intersect कर रहा है और L line AC को F point पे intersect कर रहा है ठीक है तो ऐसा होने पर जो है other two sides same ratio में divide हो जाएंगे मिस कहने का मतलब क्या है अब AB को देख रहोंगे आप AB के दो piece हो चुगे है ठीक है AB के दो piece यानि की AB पे बीच आप मिस बीच पे एक point और आगिया है E तो AB के दो piece क्या होगे AE एक तुकड़ा तो A से लेके E तक का होगिया दूसरा तुकड़ा होगे E से लेके B तक का है और वैसे AC के भी दो तुकड़े होगे एक तुकड़ा होगा AF और दूसरा तुकड़ा होगे F से लेके C FC ठीक है तो इनका ratio जो बनेगा वो equal बनेगा यानि कहने का मतलब क्या है AB के जो दो तुकड़े बने AE और दूसरा तुकड़ा था EB इन दोनों का जो ratio बनेगा वो equal होगा किसके AC के जो दो piece बनेगा उनके ratio के means AF और FC के ratio के बराबर बनेगा ठीक है means other two sides जो है are divided in the same ratio तो आपको कहानी थोड़ी थोड़ी सहुझ में आ गई होगी ठीक है तो once again I am repeating अब मैं दूसरी लाइन प्लोट करता हूँ और side दूसरा सेलेक करता हूँ ठीक है जो यह नहीं कि हम ऐसा ही हो suppose कीजिए मैंने L लाइन को मैंने अब कह किए AB को किजिए ठीक है थोड़ा सा पैलेल होना चाहिए तो मैंने क्या किया इसको स्लेक किया AB को और AB के पैलेल एक लाइन मैंने प्लोट कर दी इस लाइन का नाम हो गया माल लेते हैं L ठीक है अब यह जो L लाइन है AB के पैलेल है other two sides यहापर होगए AC और BC और AC और BC को दो distinct points पर यह intersect कर रहा है L line इसको point P माल लेता हूँ AC को जहाँ पर मिल ला है और BC को जहाँ पर मिल ला है उस point को Q नाम लेता हूँ ठीक है तो यहाँ पर भी जो ratio बनेगा इसके माधियम से जो ratio बनेगा दोनों sides में other two sides में वो equal बनेगा that means AC में क्या क्या ratio बन गया AC में दो तुकड़े बन गया CP एक piece तो हो गया C से लेके P तक का दूसरा piece हो गया A से लेके P तक का और वैसे ही BC में भी दो तुकड़े होगे एक तुकड़ा हो गया C से लेके Q तक का और दूसरा तुकड़ा होगे और यहां भी आप C से स्टार्ट करेंगे, यह ऐसा नहीं कि B से उल्टा कर दिया आपने, ठीक है, तो यहां पर मैं इसको टॉप जो है, C को मानना हूँ, तो एक जगे से स्टार्ट करना हूँ, C P upon P A will be equal to C Q upon Q B, C Q upon Q B, ठीक है, उल्टा मत कर दिजिएगा, आपकी C P upon P A कर द दिया, और यहां पर आपने ल्ट दिया C Q upon Q B, तो उल्टा हो जाएगा ऐसे में तो, ठीक है, यह आप C P upon P A लिख रहे हो, उसके बाल लिख देरो Q B upon Q C, तो यह उल्टा हो जाएगा, यह से अगर आप C से स्टार्ट कर तो C से ही आपका जाना चाहिए रेशियो दोनों में यह आप A की तरफ से और B की तरफ से स्टार्ट कर तो उल्टी तरफ से यह आपका रेशियो जाने चाहिए, ओके, hope this is clear, तो अगर आप इस तरह के से देखेंगे, तो यह आपका ठीक हो जाना चाहिए, अब देखिए, अब इसका प्रूफ हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं, तो हम इसको थोड़ा से एजी बनाने के लिए पहले वाले फिगर मा जाते हैं, जो हमने स्टार्टिंग में क्या था, तो स्टार्टिंग में क्या क्या था, हमने एक लाइन प्लॉट की थी, बी-सी के प्लॉट कर दी, यह लाइन जो है, बी-सी के प्लॉट कर दी, यह लाइ mb will be equal to a n upon n c तो यहाँ पर given क्या था given में है आपका in triangle in triangle a b c ठीक है in triangle a b c align align sorry दो बाल लिख दे align l is drawn parallel to parallel to किसके parallel draw गया हमने l line को b c के parallel draw गया which intersects which intersects a b at m a b को m पे intersect कर रहा है and a c at p sorry n a c को n point पे intersect कर रहा है ठीक है और proof क्या करना है यह भी लिख देता है to proof तो proof क्या करना है हमने a m upon m b will be equal to a n upon n c ठीक है तो इसका धहान रखेंगे a से start कर रहा है तो a m upon m b will be equal to a n upon n c अब ऐसा नहीं कि a m upon m b लिख दिया और वहाँ आपने फिर नीचे n c upon a n लिख दिया ऐसे गलत हो जाएगा ठीक है जब उल्टा करने तो पूरा ही उल्टा कर दो b m upon m e will be equal to c n upon n e उल्टा पूरा ही कर दो दोनु दरफ उल्टा कर दो तो वो भी चलेगा ओके hope this is clear तो statement आपका clear हो चुगा हो अभी तक अब इसका proof हम start करने जा रहे है इसके लिए मैं construction की जवद पड़ेगी तो construction हम यहाँ पर कर लेते हैं construction में क्या करेंगे हम लोग construction में मैंने क्या किया m से एक line plot किया perpendicular to perpendicular to ac तो इसको मा लेता हूँ p m p m p perpendicular draw कर दिया हमने किसके ac के यह 90 degree का angle बना रहा है ac के साथ और वैसी एक altitude odd draw कर दिया point n से किसके उपर n से लेकर कि हमने point n से लेकर कि a b के उपर हमने altitude odd draw कर दिया इसका नाम लेकर दिया n q तो यहां मैंने लिए construction में n q जो है perpendicular है किसके उपर a b के उपर 90 degree का angle बनाए गया है और एक चीज b से n को join कर लेते हैं और m से c को join कर लेते हैं बाकी कुछ भी नहीं है बाकी area वाला आपको मालोग उना अच्छी area of triangle तो थोड़ा सा इसको repeat कर लेते हैं बाकी छोरम simple सा आपका ठीक है किसी भी triangle का area निकालने के ले आप लगा तो half into base into corresponding altitude जो कि आप छोटी class से पढ़ते हा रहे हैं ठीक है ये तो ठीक है suppose कीजिए अगर मैंने किसी triangle की area निकालनी है ये triangle आपके पास a b c ये triangle है इसकी area आपको चीजिए तो आप इसमें base किसको मानेंगी ठीक है तो base मान निकले यहाँ पर आप जो ये निकी b c को ये base माने आप a b को ये base मान सकते हैं या a c को ये base मान सकते हैं बट हमें corresponding altitude उसका मालूम होना चाहिए अगर मैं b c को base मानता हूँ तो इसके लिए corresponding altitude का होना ज़रूरी है suppose करो ये आपका इसका corresponding altitude होगा a m तो इस triangle की area हो जागी half into base मैंने b c को मान आप तो इसका corresponding altitude मुझे मालूम है या पर a m है तो इसकी area में half into base into corresponding altitude से निकाल सकता हूँ ठीक है अगर मैं ऐसा होता है फिर से triangle मैंने यही बना रहे है a b c ठीक है अगर मैं a b को base मान था हूँ और इसका area निकलना जाए तो a b के corresponding मुझे altitude मालूम होना चाहिए ठीक है तो इसका altitude c से आएगा तो c से जो altitude आएगा मालूद c n है तो इसका area हो जाएगा half into base अब a b मान लिया था हमने और इसका corresponding altitude हो गया c n हो गया तो इस तरह के से भी इसका area निकल जाएगी और वैसे आप ac को base माना तब भी आप area निकल सकते हैं एक चीज तो यह clear हो जानी चे आप लोगी ठीक है दूसरी चीज इसमें clear होने वाली बात क्या है suppose कीजिए कोई obtuse angle triangle हमने बनाया ठीक है तो इसमें थोड़ा समझना आप लोगों ने suppose कीजिए मैंने कोई obtuse angle triangle बनाया यह obtuse angle triangle हो गया ठीक है अब इसकी area निकलना चाहता हूँ में और base मानना चाहता हूँ इसको BC को ठीक है अगर मैं BC को base मानना चाहता हूँ A से जब मैं इसका altitude draw करूँगा तो यह कहीं B C को आगे जब produce करूँगा B C को आगे को बढ़ाऊँगा यहां को B की तरफ को तो यहां A से जब यहां से plot करूँगा तब जाके इसका altitude यहां गिरेगा मालत A M ठीक है तो A M जो है perpendicular है यहां B C के उपर लेकिन B C के उपर नहीं पड़ा हो B C के बाहर कहीं B C को जाओने produce किया तब जाके उसके उपर आया है तो इस चीज को आपने समझना है तो इस triangle की भी area हम निकाल सकते हैं और base इसमें B C को हमने माना है तो इसकी area क्या हो जाएगी half into base होगी है इसका B C और इसका जो corresponding altitude होगा वो हो जाएगा B C का corresponding altitude A है ठीक है तो इस formula से हम इसकी area निकाल सकते हैं ठीक है hope this is clear तो इतना अगर आपको मालूम है तो बाकी कुछ भी नहीं और एक theorem आपका class 9 का लगए है जब हम I A को चल के इसको solve करेंगी तब उसको समझाएंगे ठीक है फिलार इतना समझ लीजिए आप लोग अब देखते हैं इसका proof ठीक है तो proof आप ध्यान देंगे starting से तो सबसे पहले हम क्या करते हैं सबसे पहले हम निकालते है area of triangle AMN figure को देखिए AMN आपको triangle दिखी रहा होगा area of triangle AMN इसका area निकालने के लिए formula हमने लगा दिया हम इसमें base को मानेंगे पहले AM को ठीक है तो यहाँ पर ध्यान देजिएगा triangle AMN में base को मानना हो AM को AM को क्यों base मानना हो इसका region है क्योंकि मुझे proof करना है AM upon MB और जो दूसरा triangle लोगा मैं base में MB को मानना हो ठीक है और इस वाले triangle में base किसको मानना हो एम को AM को base मानने के लिए अगर मैं AM को base मानता हूँ तो इसका area जागा half into base AM हो गया तो AM का corresponding altitude यहाँ बनाई है NQ या QN बोलो या NQ बोलो बात है किये तो आप NQ देखिए इसके उपर जो है perpendicular है altitude है AM का ठीक है तो इसका हमने रिख दिया NQ half into base into height ओके वैसे फिर मैंने area निकाला इसके नीचे आले triangle इसको मैं shade कर रहा हूँ डाग करता हूँ green कलर से आप देख रहा हूँगे in triangle in triangle MNB MNB triangle देखिए जो मैंने पूरा ही green shade कर दिया है ठीक है area of triangle MNB MNB area का जो triangle है sorry MNB triangle की जो area है वो आ जाएगी half into इसमें base किसको मानूँगा अभी मैंने का था कि इसमें MB को base मानूँगा प्रूफ करने पे जो हमें produce करके देखिए M की तरफ को produce किया आगे जाके NQ जो है इसके उपर altitude पड़ा हुआ है तो अगर आप ध्यान से देखेंगे जैसे मैंने obtuse angle triangle की बात करी थी तो वही चीज़ के लिए लागो हो रही है तो इसका जो altitude पड़ रहा है इन दोनों को divide करेंगे तो divide करने पे सीधे ही cancel कर दो half से half cancel हो जाएगा देखिए जो equation हमने बना रखे है area of AM हमने लिखाई ही है half into AM into NQ और area of MNV half into MB into NQ चब इन दोन को divide करूँगा upon में लिखूँगा तो half से half cancel हो जाएगा और NQ से NQ भी cancel हो जाएगा ठीक है cancel होने के अब बचेगा कौन केवल AM और MB बच जाएगा इस टैप से इसको मैं equation 1 मान लेता हूँ ठीक है इसी टैप से आप दूसरी तरफ आईए फिर से आपने क्या करना है area of triangle AMN दुबारा निकालना है जैसे हमने starting में लिखा था area of AMN फिर से मैंने निकाला area of AMN ठीक है area of AMN के लिए अब मैंने क्या क्या base किसका दिया base मान लिया AN ठीक है an को base मानूँगा अब में triangle AMN में area निकालने के लिए base किसको मानूँगा an को क्योंकि मुझे prove करना है an upon nc और दूसरा जो triangle होगा उसमें nc को base मानूँगा ठीक है तो half into base मैंने क्या माना triangle AMN में अब an मान लिया है अगर an को base मानूँगा तो इसका corresponding altitude क्या हो जाएगा mp ठीक है corresponding altitude हो जाएगा mp जैसे कि आप figure में देख रहोंगे mp ओके फिर मैंने क्या क्या अब यह red वाले जो triangle इसको मैंने set कर दिया नीचे माँ आप देख रहोंगे पूरा ही red कर दिया मैंने red कर रहा हो भी ठीक है तो यह red से triangle है mnc अब इसका area निकालूँगा area of triangle mnc will be equal to इसको दूबारा लिख देता हूँ अब फिर से इन दोनों को मैंने फिर से divide किया ठीक है जैसे मैंने first or second को divide किया था वोसे ही अब यह आपका third or fourth इन दोनों को divide कर देता हूँ ठीक है इन दोनों को जैसे ही divide करूँगा मैं तो क्या आ जाएगा आपके सामने में result area of amn upon area of area of mnc will be equal to यहाँ भी हाफ साफ कर जाएगा mpc mp कर जाएगा तो क्या बचेगा an upon nc ठीक है यह हो गया equation second ओके और एक equation मनाते हैं आप equation और area के जो अतनी हैं ठीक है cable हमें जाना है class 9 में class 9 में आप जैसे आपने पढ़ा होगा अगर दो triangle same parallel lines के बीच में उनका base same हो तो उनका area एक्वल होता है तो यहाँ आप आप देख रहूंगे triangle mnb triangle mnb को देखे फिगर में triangle mnb and triangle mnc दोनों triangle same parallel lines के बीच में है L और BC के BC के या Mn और BC के parallel में है ठीक है नथज इन दो parallel lines के बीच में है ये दोनों triangle और दोनों का base same है MN इनका base है MNC triangle बनना है MNB और MNC triangle बनना है MNC और दोनों triangle same parallel lines के बीच में MN और BC के बीच में, okay तो दोनों के area equal होगी तो हम क्याइस कहते है as we know that, as we know that, as we know that, as we know that triangles on the same base, on the same base and between को short में लिख दिया between the same parallels same parallel lines are equal in area यह हमने theorem पढ़ा था class 9 में hope you remember तो हमने कह दिया इस theorem के यह साब से कि area of triangle MNB और area of triangle MNC दोनु ट्राइंगल की area equal होगी इसको equation 3rd मां लेता हूँ ठीक है अब के वल आपने equations को ध्यान देना है equation 1st, 2nd और 3rd में ध्यान दीजिए equation 1st में देखिए equation 1st के left hand side को देखिए पहले तो इसको मैं दूसरे color का यूज़ करता हूँ अगर दोनु fraction को देखिए, दोनु का numerator same है, ठीक है, means equation 1 में जो left hand side में fraction बन रहा है area of amn यहाँ भी area of amn है इस दोनु के numerator equal है, amn, amn की area तो equal होगी होगी, और अगर हम इसके denometers की बात करें तो denometers में equation 1 में जो left hand side में denometer है उसके नीचे में किया area of amn b और यहाँ पे denominator में area of mn c, अब यह दोनु भी equal है, अब यह दोनु equal किसे है equation 3rd कह रहा है, हम नहीं कह रहे है जो हमने equation 3rd लिखा हुआ है, as we know that triangles on the same base and between the same parallel lines are equal in area, तो यहाँ हमने लिखा हुआ है equation 3rd में, area of mn b is equal to area of mn c, तो area of mn b और area of mn c भी equal है that means numerator तो साब साब वैसे ही दिख रहे है, amn और amn, दोनु same ही triangle है, और दोनु की area तो same ही हो गई, और mn b और mn c की area भी equal होगी, that means numerator upon denominator दोनु की equal हो रहे है means हम यहाँ से कह सकते हैं कि from equation 1st, 2nd और 3rd से कि इनके left hand side equal है, ठीक है equation 1 और equation 2 के left hand side equal हो जाएंगे अगर left hand side equal होंगे, तो जायर सी बात है, right hand side भी equal होना पड़ेगा, ठीक है, दो आपके, जैसे हमने लिखा x equal to y, x equal to y लिख दिया, और यहाँ लिख दिया, ठीक है, तो यहाँ आप आप देख रहोंगे, कि यहाँ दो equation में x और x तो दोनु equal है left hand side, तो जायर सी बात है, तो y और z भी equal हो जाएंगे, right hand side भी equal हो जाएंगे, okay, things which are equal to the same thing are equal in area, sorry, equal to each other, okay, तो यहाँ पर हम लिखेंगे, from equations 1, 2 and 3, तो नीचे मैं लिख देता हूंगे, from first, second and third, तो क्या रिसकर्स आएगा, कि equation 1 और equation 2 के जो right hand side है, right hand side माने am upon mb will be equal to an upon nc, तो यह आपका proof हो चुका है, हम यहाँ पर लिख देते हैं नीचे में, from equations, first, second and third, am upon mb will be equal to an upon nc, an upon nc, जेगे थोड़े सी कम हो रही है, तो मैं यहाँ पर बोल ना हूँ, तो इससे भी आपका clear हो जाना चाहिए, an upon nc, okay, hope this is clear, तो बाकि इसमें केवल ज़्यादा कुछ नहीं है, area, simple सा formula है, half into base into height वाल या half into base into corresponding altitude वाला, उसके बाद हमने एक theorem का use किया, जो कि आपने class 9 में पढ़ा था, triangles on the same base and between the same parallel lines are equal in area, बागे आपके सामने simple सा areas को हमने देखता, compare कर लिया, कि left hand side, दोनों के equation 1 और equation 2 के left hand side equal हो गए, उसके लिए equal होने के लिए, एक numerator तो साब साब दिख रहा था, कि equal है, औ इसका मतलब numerator भी equal है, denominator भी equal है, तो पूरा का पूरा fraction equal हो गया, that means left hand side पूरा equal हो गया, अगर left hand side पूरा equal हो गया, तो right hand side भी equal हो जाएगा, ठीक है, तो hope this is clear, तो आज की class में इतना ही discuss करेंगा, और इसका जो statement है, बिमाग में रखेगा आप, बागी अगली class में हम discuss करेंग से करेंग along, स्पूरा ये और इसका में जाएगरा करेंजा ही जाएगा